प्रिय मित्रों, ये पाठ्यक्रम जो है ये आपका एक राजमार्ग है। ये एक राजमार्ग है जिस पर चलते हुए आप अपने अभीष्ट तक पहुंचते हैं, अपने लक्ष्य तक पहुंचते हैं। जब हम घर से निकलते हैं, घर से निकलने से पहले याद रखिएगा, घर से निकलने से पहले हम हमारा लक्ष्य निर्धारित करते हैं कि हमें जीवन में जाना कहां है। जीवन की कोई भी चीज हो, चाहे हमारा जीवन हो, जीवन की भी यदि दिनचर्या नहीं है तो वो जीवन बेकार है। ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि मैं आपको कई बार कहता हूं, मनुष्य जन्म लेना और उसकी सार्थकता सिद्ध करने के लिए हमें सबसे बड़ी बात है व्यवस्था के साथ जीवन जीना होता है। जैसे हमें व्यवस्था के साथ अपन अपने संपूर्ण जीवन का एक रूपरेखा हम, हम बनाते हैं, ठीक वैसे ही आपकी परीक्षाओं में ये पाठ्यक्रम जो है वो आपके आगे आने वाले जो 60 वर्ष तक की एक रूपरेखा है, और इसलिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि हमें किस प्रकार से पढ़ना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए। दूसरी बात प्रिय मित्रों, हमारी आदत यह भी होती है कि जब परीक्षा आ जाती है उस समय हम जो है रात दिन मन मस्तिष्क चाहे उस समय हमारा तैयार है कि नहीं है, बुद्धि नवीन ज्ञान को ग्रहण करने के लिए तत्पर है या नहीं है, इस बात का हम विचार नहीं करते। हम बस डाले जाते हैं, हम बस डाले जाते हैं। दूसरी बात मैं आप सब लोगों से कह दूं कि इस समय हथौड़ा गर्म है और गर्म हथौड़े से चोट मारी हुई जो है वो बिल्कुल लक्ष्य का भेदन करती है। इसलिए एक दिन के लिए भी रुकिए मत, थक, थकिए मत, ठहरिए मत, निरंतर चलना चाहिए। मैं हमेशा आपको कहता हूं कि सूर्य कभी अवकाश नहीं लेता। वो ये नहीं कहता कि आज मैं आलस में हूं और आज जो है मेरा सात बजे यहां इस धरती की तरफ आने का मन नहीं है। वह निरंतर सूर्य हो, चंद्रमा हो, तारे हो, प्रकृति की तमाम वो चेतन या अचेतन शक्तियां निरंतर अपने मार्ग पर निरंतर प्रवाहमान है। ठीक वैसे ही हमें जीवन में निरंतर प्रवाहमान होना चाहिए, लगातार काम करना चाहिए। ये मनुष्य का, मनुष्य को जो ईश्वर का दिया हुआ जो शरीर है, इसका केवल और केवल एक ही काम है, इसकी एक ही महत्ता है, और वो महत्ता है लगातार काम करना, निरंतर काम करना।